आप जनता के बीच जाएँगे और कितनी पाँच में से सीटें भाजपा जीत सकती है?
हैट्रिक बनी थी इस बार, दो बार हम लगातार जीते हैं, इस बार हैट्रिक बनाने में हम आगे चल रहे हैं। पाँचों लोकसभा पर भारतीय जनता पार्टी के सांसद जीतेंगे।
दायित्व को लेकर कार्यकर्ता इंतजार कर रहे हैं, कैबिनेट विस्तार का भी इंतजार है, कब हमें देखने को मिलेंगे ये चीजें धरातल पर?
हमारा प्रयास रहेगा कि पितृपक्ष से पूर्व इस दिशा में सरकार आगे बढ़े।
और वहीं कांग्रेस जो है लगातार सवाल उठा रही है सरकार पर कि सरकार वीआईपी जो लोग हैं उनके नाम छुपाने की कोशिश कर रही है।
और मुझे दुख इस बात का होता है, वीआईपी वीआईपी वीआईपी, आज बेटी को अपमानित कर रही है कांग्रेस।
आपकी नजर में बेहतर मुख्यमंत्री कौन था, पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत या फिर वर्तमान मुख्यमंत्री धामी जी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में व्यक्ति पूजा नहीं होती।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का Devbhoomi Insider में। मैं आपके साथ आयुष चौधरी। आज जो मेहमान हमारे साथ हैं वह किसी पहचान के मोहताज नहीं है। उत्तराखंड की राजनीति का एक बड़ा चेहरा है जो सियासी गलियारों में अपनी अलग पहचान रखते हैं। हाल ही में बागेश्वर उपचुनाव में जो भाजपा ने जीत दर्ज करी थी उसमें इनका अहम योगदान रहा था। हम बात कर रहे हैं उत्तराखंड भाजपा प्रदेश अध्यक्ष <coughs> महेंद्र भट्ट की। तो बिना समय बिताए हम सीधे सवाल सवाल जवाब करेंगे प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट से। अध्यक्ष जी, पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका Devbhoomi Insider में। तो कैसे हैं आप?
अच्छा हूँ, आपका भी स्वागत है।
चलिए, जब बागेश्वर का जिक्र हो ही गया है तो बागेश्वर से ही शुरू करते हैं हम। बागेश्वर में उपचुनाव जो आप जीते हैं, हालांकि आप जीत कर आए हैं, वहीं कांग्रेस ये कह रही है हार के बाद भी हम जीते हैं क्योंकि उनका जो वोट प्रतिशत है वो बढ़ा है। किस तरह से देखते हैं आप?
देखिए, बागेश्वर का चुनाव भारतीय जनता पार्टी की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण चुनाव था और मैं कह सकता हूं कि हमारे कार्यकर्ताओं ने बूथ स्तर पर जो मेहनत की, जो पार्टी के संगठन स्वरूप को खड़ा किया और माननीय मुख्यमंत्री पुष्कर धामी जी के द्वारा जो कार्य किए गए, चंदन रामदास जी की जो घोषणाएं थी उनको धरातल उतारने का जो काम किया है, उसी का नतीजा है कि भारतीय जनता पार्टी अपेक्षा से अच्छे मतों से जीती है। जब मैं अपेक्षा अच्छे मतों की बात करता हूँ तो दो बातें उसमें बहुत क्लियर हुई है। पहली बात तो 2022 के अंदर जब चंदन रामदास चुनाव लड़े थे, हमारा प्रत्येक बूथ पर जो वोट था यथावत रहा है, उतना वोट हमको मिला ही मिला, उसके अलावा ना बारह सौ अतिरिक्त वोट का इजाफा किया है, जबकि तीन परसेंट की पोलिंग कम हुई। तो कांग्रेस का कहना है कि हमारा वोट प्रतिशत बढ़ा है। कांग्रेस ने तो आम आदमी पार्टी का वोट छीना है, लेकिन हमने अपने वोट को स्थिर रखा है और आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के दोनों वोटों में बारह सौ का इजाफा हमने किया है, वोटिंग परसेंटेज कम होने के बाद भी। और साथ साथ जो सबसे दूसरा जो महत्वपूर्ण बिंदु है, हम लोगों ने पिछली बार में भी 50 परसेंट ज़्यादा मत प्राप्त किया था टोटल पोलिंग का, इस बार भी हम टोटल पोलिंग का 50 परसेंट ज़्यादा मत प्राप्त करने में सफल हुए हैं। और इसके पीछे का पक्ष जो है, चाहे कितने दल एक हो जाए, बीजेपी कार्यकर्ता बूथ पर खड़ा है और भारतीय जनता पार्टी हर चुनाव में 50 परसेंट ज़्यादा मत लेकर सबको धराशायी करेगी।
चलिए, जब इलेक्शन की चुनाव की बात ही चल रही है तो फिर हम लोकसभा से ही शुरू करते हैं। लोकसभा में आने वाले टाइम पे किन मुद्दों के साथ आप जनता के बीच जाएंगे और कितनी पांच में से सीटें भाजपा जीत सकती है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का संगठनात्मक जो स्वरूप है, ढांचा है, वो बूथ स्तर तक है। और मुझे बताते हुए खुशी है कि पिछले लोकसभा चुनाव में भी टोटल पोलिंग का साठ परसेंट मत भारतीय जनता पार्टी पक्ष में था। इसके दो बड़े महत्वपूर्ण कारण हैं। पहला विषय है कि उत्तराखंड की जनता राष्ट्रवादी जनता है। हमारी सीमाएं बॉर्डर से लगी हुई हैं, नेपाल बॉर्डर है, अपना तिब्बत बॉर्डर है, और देश पूरे उत्तराखंड के अंदर हर गांव में राष्ट्रभक्त व्यक्ति रहता है, हर परिवार का व्यक्ति सेना में है। जब से मोदी जी ने नेतृत्व किया देश का, तो मैं कह सकता हूं कि भारतवर्ष के अंदर जो ज्वार, जो प्रभाव मोदी जी का दिखाया गया है, खास तौर पर सीमा सुरक्षा की दृष्टि से, जब पाकिस्तान के अंदर घुसकर जब मार होती है, तो मैं कह सकता हूं कि यहाँ का जो राष्ट्रवादी व्यक्तित्व है, जो यहाँ का देश के लिए समर्पित सेना नायक है, उसके अंदर मोदी जी के प्रति स्नेह खड़ा होता है। और वही कारण रहा कि हम बड़ी संख्या में अपना मत प्रतिशत बढ़ाने में सफल हुए। इसके साथ साथ इस बीच जब से पिछले नौ वर्षों के कार्यकाल की मैं तुलना करूं तो आज उत्तराखंड के पिचानवे प्रतिशत गाँवों पर तो सड़क गई है। हाईवे की बात करूं, एनएच की बात करूं, सीमा से जोड़ने वाली सीमा के मार्ग की बात करूं, सुरंग के माध्यम से दूरी को कम करने की बात करूं, ये सारे कार्य, और सबसे बड़ा महत्वपूर्ण कार्य है उत्तराखंड के दूर दराज पहाड़ी क्षेत्रों के अंदर जो रेल कनेक्टिविटी प्रारंभ की, कर्णप्रयाग ऋषिकेश रेल लाइन का विषय हो, ऋषिकेश अंदर योग नगरी नए रेलवे स्टेशन का विषय हो, तो उत्तराखंड के पर्यटन को बढ़ाने में जिस प्रकार से केंद्र सरकार का सहयोग है वो बहुत बड़ा एक पक्ष है। टिहरी झील के अंदर जो विश्व के पर्यटक आ रहे हैं उससे जुड़ा हुआ विषय रहता है। तो मेरा ये कहना है कि मोदी जी के प्रति, विकास कार्यों के प्रति, गरीब से गरीब व्यक्ति की चिंता करने के प्रति जो नजरिया है उसका लाभ मिला। दूसरा, प्रदेश के मुख्यमंत्री जी पुष्कर सिंह धामी जी ने भी उत्तराखंड के विकास में खास तौर पर जो यहाँ के युवा युवा कुंठित होते थे, नकल के आधार पर प्रतिभाएं कुंठित हो जाती थी, नक, सख्त नकल विरोधी कानून लाए, जबरन धर्मांतरण का विषय को लेकर आए, ये सारे और अनेकों जो सरकारी भूमि पर कब्जे थे उन कब्जों को हटाने का जो काम हुआ है, एक प्रकार से जनता का विश्वास जीतने का काम किया।
हम्म।
और मैं फिर कह सकता हूँ, हैट्रिक बनी थी इस बार, दो बार हम लगातार जीते हैं, इस बार हैट्रिक बनाने में हम आगे चल रहे हैं।
हम्म।
पांचों लोकसभा में भारतीय जनता पार्टी के सांसद जीतेंगे।
चलिए, उसकी शुभकामनाएं हम आपको देते हैं। बट आपने विकास की बात करी है, 2017 में देहरादून स्मार्ट सिटी दर्जा मिला था और 2017 से पहले 2019 और 20 डेडलाइन दी गई थी कि स्मार्ट सिटी जो है उसका कार्य संपन्न हो जाएगा। फिर 21 होती है, फिर 22 होती है, 23 होती है, लेकिन अभी तक जगह जगह गड्ढे खुदे हुए हैं, ट्रैफिक इतना है उन गड्ढों की वजह से, उसमें पल रहा डेंगू भी है, बहुत सारी समस्याएं दून वासियों को देखने को मिल रही हैं। तो क्या कितनी जल्द स्मार्ट सिटी देहरादून वासियों को मिलेगी?
देखिए, स्मार्ट सिटी के अलग अलग चरण होते हैं।
हर चरण के लिए धनराशि अलग अलग रूप से आती है। ये ठीक है कि हम जितनी अपेक्षा के साथ यथा जल्दी स्मार्ट सिटी का काम संपन्न हो जाए, इसके लिए जहाँ सरकार कटिबद्ध थी उस दिशा में प्रयास हुए हैं। अनेकों बार जब एस्टिमेट जाता है तो पुराने कार्य के पूर्ण होने के बाद नया धनराशि प्राप्त होती है। और मैं विश्वासपूर्वक कहता हूँ, मुख्यमंत्री जी लगातार इस संदर्भ में दो तीन बैठकें कर चुके हैं। आजकल काम गति पर है। आपदा क्षेत्र होने के कारण अनेकों वर्षा काल भी इतना लंबा समय जो अपेक्षा नहीं की उस हिसाब से उत्तराखंड के अंदर वर्ष बारिश हुई है। और ये ठीक है कि अभी उसमें गुणात्मक सुधार की आवश्यकता है और मैं आपको विश्वास दिला रहा हूँ जिस गति से काम हो रहा है बहुत जल्दी स्मार्ट सिटी का स्वरूप हम सबके समूह हमने जो रखा है वो धरातल पर उतरेगा। थोड़ा सा विलम्ब हुआ है, इसको मैं स्वीकार करता हूँ, लेकिन जब से पुष्कर धामी जी आए मुख्यमंत्री, बहुत कड़ाई से काम हो रहा है, रात दिन काम चल रहा है और जिसका स्वरूप उत्तर देहरादून की जनता समझती है।
हम्म, ठीक। अध्यक्ष जी, लोकसभा चुनाव करीब है और जो सांसद हैं वो अपना निधि जो बजट है वो भी अभी संपूर्ण तरीके से खर्च नहीं कर पाए, तो कैसे माने उन्होंने अपने क्षेत्रों में विकास किया होगा?
देखिए, समाचार पत्रों के किसी विषय को लेकर इशू नहीं बनाया जा सकता।
इन्वेस्टर समिट की अगर मैं बात करूं, आगामी दिसंबर में होना है, तो इस चीज़ को लेकर हमने विपक्ष से बात करी तो उनका कहना ये है कि ये चीज़ पहले भी हुई थी, पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत जी के समय भी, वो उसका ही हिसाब दे दें।
देखिए, कांग्रेस के भी मुख्यमंत्री रहे, लेकिन इसकी पहल हमारी सरकारों ने की है। इन्वेस्टर आए, उत्तराखंड में अपने इन्वेस्ट करें, इसका दृष्टिकोण त्रिवेंद्र जी के समय आया तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, पुष्कर सिंह धामी जी के सामने तो हमारी सरकार थी। मैं तो ये पूछना चाहता हूँ कांग्रेस से कि आखिर इस पहल को करने में कांग्रेस क्यों नाकाम रही? ये कहना कि इन्वेस्टर आए नहीं, ऐसा नहीं होता है। एमओ साइन होते हैं, अनेकों कंपनियां आती है, उनका इन्वेस्टमेंट होता है और उस इन्वेस्टमेंट के बारे में विधानसभा त्रिवेंद्र जी ने बताया है और पुष्कर सिंह धामी जी बताएंगे। तो आखिरकार इन्वेस्टर समिट का स्वागत करने के बजाय अगर कांग्रेस प्रश्न खड़ा कर रही है तो मान के चलिए कांग्रेस राज्य का विकास चाहती नहीं है। और मैं इस बात को इसलिए भी कहता हूं कि जब जब विकास की बातें होती हैं कांग्रेस में नेगेटिव चर्चा करती, कोई उत्तराखंड का विषय नहीं है, पूरे भारत का विषय है।
हम्म,
जी ट्वेंटी के विषय पर राहुल गांधी जी का बयान देखिए आप, विदेशों में जाकर भारत के बारे में जो छवि राहुल गांधी प्रदर्शित कर रहे हैं, तो इसके बाद भी पूरे विश्व का नरेंद्र भाई मोदी में विश्वास है, भारतीय जनता पार्टी सरकार में विश्वास है।
हम्म, हम्म।
उत्तराखंड ही नहीं, जहाँ जहाँ भारतीय जनता पार्टी सरकार है, पूरे भारतवर्ष का जो इन्वेस्टर के साथ साथ विदेशी इन्वेस्टर भी भारतवर्ष के अंदर आ रहे हैं और उत्तराखंड देवभूमि के अंदर जो इन्वेस्टर आएंगे यहाँ के युवाओं को रोजगार देने में सहायक सिद्ध होगा।
रोजगार से अगर समिट की मैं बात करूं तो भाजपा का पर्वत जो स्थल है वहां पे काफ़ी ध्यान जा रहा है। अब वहीं पर कांग्रेस का कहना है कि अतिक्रमण बहुत हो रहा है, जिसकी वजह से लोगों का जो व्यवसाय है वो छीना जा रहा है।
अब
हरीश रावत जी ने भी ये चीज़ कही थी।
आप सुनिए, सत्य तो ये है कि आज ये अतिक्रमण इस रूप में खड़ा है इस प्रदेश के अंदर, तो इसकी जड़ में कांग्रेस ही है।
अंततोगत्वा आज अगर सरकारी भूमि में अतिक्रमण के बाद अतिक्रमण हटाया जा रहा है, न्यायालय के आदेश पर हट रहा है, हाई कोर्ट के आदेश पर अतिक्रमण हट रहा है, और मुख्यमंत्री जी ने तो विश्वासपूर्वक जनता से आग्रह किया है कि भाई आखिरकार जिसकी अपनी उसको किसी प्रकार की प्रताड़ना इस रूप में नहीं होगी।
हम्म।
न्यायालय का आदेश, न्यायालय को आदेश देने की आवश्यकता क्यों पड़ी? इसलिए पड़ी कि इस कांग्रेस के राज में अनेकों स्थानों पर अनावश्यक से चाहे वन भूमि हो, अब ये भी तो सबका सत्य है, उत्तराखंड का सीमित भौगोलिक क्षेत्र है, सीमाएं लगा हुआ है, वन फॉरेस्ट हमारे पे उन्नीस सौ अस्सी में वन अधिनियम के बाद हम फॉरेस्ट में कुछ कर नहीं सकते, सीमित क्षेत्र के अंदर उद्योग भी लगने हैं, व्यवसायिक भी होने हैं, उसके बाद भी कुछ तत्व अगर अतिक्रमण को लैंड जिहाद के नाम पर अतिक्रमण करते हैं तो उसके बारे में संज्ञान लेने का अगर मुख्यमंत्री ने शुरुआती दिनों में किया तो उसका सब लोग स्वागत।
हम्म। हम्म।
इक्कीस हजार हेक्टेयर भूमि से ज़्यादा मुक्त करने की बात आज चल रही है। तो मेरा ऐसा कहने का ये है कि आखिरकार ये भी सच है कि लंबे समय से जिनको जब वो रोके नहीं गए, अतिक्रमण हो चुका है, वहाँ बिजली के बिल है, मीटर है, पानी की व्यवस्था है, तो सरकार दिशा में बहुत जल्द कोई निर्णय करेगी और सबके सम्मुख होगा।
अच्छा। हम्म।
सम-, समस्त जिलाधिकारी को भी कहा गया है कि आखिरकार उस व्यक्ति की भी सुन ली जाए जिसका मकान अतिक्रमण के दायरे में बताया जा रहा है। तो जब ये समाधान निकलते हैं तो उसके आधार पर चीज़ें आगे बढ़ती हैं। और ये भी सच है कि 2021 के अंदर कांग्रेस विधानसभा के अंदर बिल लाई और शोर शराबे में बिल को पास किया कि नेशनल हाईवे हो, राज्य सड़क हो, उसके दोनों ओर पाँच मीटर तक कोई निर्माण नहीं होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कौन लाया इस बिल विधेयक को? आज किस पर प्रश्न खड़ा किया जा रहा है? क्यों उंगली उठाई जा रही है? आखिर कांग्रेस, मैंने कहा ना, मुद्दा विहीन हो चुकी है, नेतृत्व विहीन तो थी, मुद्दा विहीन हो चुकी है, इसलिए जो अच्छे काम हो रहे हैं उनका विरोध करने की नीयत में कांग्रेस खड़ी है।
चलिए इससे जुड़ा एक सवाल हम करते हैं मलिन बस्तियों को लेकर। मलिन बस्तियों पर भी न्यायालय ने ये कहा था 2022-23 तक इनको कोई कुछ नहीं कहेगा। अब एक सवाल इसी के अंदर आता है, क्या जो मलिन बस्तियां हैं वो वोट बैंक के लिए वहां पर कोई अतिक्रमण नहीं हो रहा है?
देखिए, मैंने कहा ना, अतिक्रमण किसी कालखंड में बहुत रूप से हुए, और ये भी सच है कि इस पूरे घटनाक्रम के बाद सामाजिक चेतना जागृत होगी और भूमि पर अवैध कब्जे रुकेंगे।
हम्म। अच्छा।
ये ठीक है कि मलिन बस्ती का विषय आया तो कोर्ट के आदेश पर चीजें रुकी हैं।
हम्म।
आखिरकार समाज के वर्ग को जहां बसा, बसा दिया जाता है उस वर्ग के लिए भी व्यवस्थाएं बनानी पड़ती है। और माननीय मुख्यमंत्री, मैं इधर से आभार व्यक्त करता हूँ, उन्होंने कहा है कि जिस पे भूमि नहीं है, स्थान नहीं है, उसके लिए हम प्रधानमंत्री आवास के दृष्टिकोण से क्या व्यवस्था बना सकते हैं।
हम्म।
अब कल ही हमने पंद्रह हजार परिवारों को जो है, सॉरी पंद्रह सौ परिवारों को हमने प्रधानमंत्री आवास कल दिए।
हम्म।
प्रधानमंत्री जी अभी जो योजना को लेकर आ रहे हैं, विश्वकर्मा योजना, उत्तराखंड की दृष्टि से बड़ा महत्वपूर्ण योजना है। अगर लोगों को उद्योग नहीं होगा, लोगों को रोजगार नहीं होगा, तो चीज़ें इस रूप में खड़ी होती हैं। लेकिन रोजगार बनेगा, लोग जमीन भी लेंगे, स्थान भी होगा, प्रधानमंत्री आवास भी उनको मिलेंगे।
हम्म।
ये सब काम की दृष्टि से धीरे धीरे ये जो विषय चल रहा है, विषय समाप्ति की ओर बढ़ेगा।
चलिए अध्यक्ष जी, कैग की रिपोर्ट आई थी जिसमें यह कहा गया था कि विधान विधानसभा मंडल के बिना अनुमति के और सैंतालीस हजार सात सौ अट्ठावन करोड़ रुपए कहाँ गया, पिछली सरकारों का पता ही नहीं है।
देखिए, कैग की रिपोर्ट कांग्रेस के समय भी आई थी।
हम्म।
कैग की रिपोर्ट हमेशा सदन के पटल पर रखी जाती है समय अवधि के आधार पर। कैग की रिपोर्ट का दो पक्ष होते हैं। पहला पक्ष तो विधानसभा द्वारा जो बजट पारित होता है विभिन्न योजनाओं के लिए, उसको खर्च करना होता है। लेकिन परिस्थिति ऐसी निर्माण होती है, जैसे उत्तराखंड देवी आपदा क्षेत्र है, परिस्थिति निर्माण होती है तत्काल कैबिनेट को निर्णय कर कुछ खर्चों के निर्णय करने पड़ते हैं। ऐसा नहीं उसका बजट प्रावधान नहीं होता है। अगर सैंतालीस सौ रुपया बिना अनुमति के खर्च हो जाए संभव ही नहीं है, तो फिर अनुपूरक बजट आते हैं। अनुपूरक बजट में उन सब धनराशि का प्रावधान किया जाता है। कांग्रेस मैंने कहा ना, अब तो अज्ञानता की बात कर रही है। मेहमान कांग्रेस टाइम पर कैग की रिपोर्ट में जो जो विषय खुले खुलकर आए थे वो भी तो विषय थे, लेकिन ऐसा कभी संभव नहीं है कि बिना धनराशि के कोई योजना पारित हो, बिना सरकार की अनुमति से किसी विभाग को धनराशि चली जाए, बिना अब तो ऑनलाइन टेंडरिंग प्रक्रिया हो गई है। तो इस प्रकार की हल्की बातें करके जनता को गुमराह करने का जो काम कांग्रेस कर रही है वो तथ्यहीन है। मुझे आश्चर्य होता है, जो दो दो तीन तीन बार विधायक रह चुके हैं वो जब ऐसे प्रश्न खड़े करेंगे, सैंतालीस करोड़ रुपया बिना सरकार के मंजूरी के खर्च हो गया है, तो आप प्रश्न कर सकते हैं बोल क्या रहा है। और आज उत्तराखंड की नब्बे परसेंट ज्यादा आबादी शिक्षित है, पढ़े लिखे लोग, ज्ञानी लोग हैं। ये ठीक है कि जब परिस्थिति बस कुछ खर्चा करना पड़ता है, इसका अधिकार भी सरकार को होता है।
हम्म।
परिस्थिति पर खर्चा करना, अभी आपदा आई जोशीमठ के अंदर, अनुपूरक बजट तो बाद में आया, खर्च करना पड़ा। अभी भारत सरकार से हमने धनराशि की मांग की है, खर्च करना पड़ेगा। हर चीज का तत्काल खर्चे की जब आवश्यकता पड़ती है किसी तो ये व्यवस्थाएं सरकार को लेनी पड़ती है, निर्णय सरकार को लेने पड़ते हैं और समय आने पर फिर उसका प्रावधान उस रूप में किया जाता है।
अध्यक्ष जी, डेंगू एक बहुत बड़ी समस्या बन गई उत्तराखंड में। उत्तराखंड के 11 जिलों में लगभग डेंगू ने अपना ऐसा डंक मारा है कि अगर मैं दून अस्पताल की बात करूं तो वहां पर बेड नहीं है मरीजों के लिए। तो लगातार विपक्ष ये कह रहा है कि सरकार एक तरफ कहती है कि हम जनता के लिए ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, वहीं डेंगू इतनी बड़ी समस्या है जिसका चार दिन का एक वो भी निकाला गया था कि चार दिन में एक फॉगिंग करेंगे नगर निगम ने, ये करेंगे वो करेंगे, उसके बाद भी हालात अभी सुधरे नहीं है। तो किस तरह से देखते हैं आप?
देखिए, ये सच है कि एक कालखंड था जब देहरादून सॉरी दिल्ली में तक ही डेंगू का प्रभाव दिखाई देता था। अब क्योंकि राजधानी से बहुत पास हमारा राजधानी क्षेत्र है, <clears throat> इस बीच मौसम की मार ऐसी रही कि हमने अकाल्पनिक जिस माह में वर्षा होनी चाहिए उस माह में हुई नहीं, जिस माह में नहीं होनी चाहिए उस माह में बारिश हुई।
ये भी सच है कि उसकी व्यवस्थाओं को जिस गति से बढ़ना चाहिए उसमें थोड़े बहुत विलंब हुआ है। ये बात इसलिए कह रहा हूँ मैं कि आज अगर स्वास्थ्य के दृष्टि में अगर बात करूंगा तो उत्तराखंड और राज्यों से बहुत बेहतर स्थिति में है।
हम्म।
हमारे आज जितने भी चिकित्सालय हैं, हर प्रकार के उपकरणों की व्यवस्था सरकार द्वारा की गई, खासतौर पर कोरोना के बाद जब हमने अपना को स्टेबल किया। ये भी सच था कि दो ही तो मेडिकल कॉलेज थे और आईसीयू की व्यवस्था हल्द्वानी देहरादून के अलावा कहीं थी नहीं। आज प्रत्येक जिले के अंदर आईसीयू की व्यवस्था है, हर व्यवस्था सुधारी है, लेकिन तो भी डेंगू के प्रभाव से जो घटनाएं हो रही है उसे रोकने के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी हों, माननीय स्वास्थ्य मंत्री लगातार उसकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं। और अब मुझे आप जब आज मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, ये भी सच है, आज के बाद से डेंगू का प्रभाव कुछ कम होने की स्थिति आई। अब इंद्रदेव से प्रार्थना करेंगे कि वर्षा का स्वरूप थोड़ा बदले, तो ये ठीक है कि इसमें और अच्छी व्यवस्था भी करने की आवश्यकता रहेगी।
हम्म। जी।
जहाँ तक छिड़काव का विषय, नगर निगम नगर पालिकाएं इस दिशा में काम कर रही हैं, कार्य कर रही हैं, लेकिन आपदा किसी को पूछ कर नहीं, आपदा से आ, कैसे बचा जाए इसके प्रयास जहाँ सरकारी स्तर पर होते हैं वहीं व्यक्तिगत प्रयासों की आवश्यकता होती है। कोरोना काल में जब मोदी जी ने कहा मास्क पहन के चलो, तो आज हम सब जानते हैं कि अगर हम अगर हम डेंगू को से बचना चाहते हैं तो फुल बाजू कमीज पहननी पड़ेगी, कितना अपना सुरक्षित रखना पड़ेगा।
हम्म।
इस दिशा में समाज चलेगा तो ये बीमारी से हम लड़ने में सफल होंगे।
मैं अंतिम सवाल आपसे पूछूंगा अध्यक्ष जी, अंकिता भंडारी को लेकर। एक साल आज हो चुका है अंकिता भंडारी के साथ जो हुआ, पूरा प्रदेश पूरा देश जानता है। और वहीं कांग्रेस जो है लगातार सवाल उठा रही है सरकार पर कि सरकार वीआईपी जो लोग हैं उनके नाम छुपाने की कोशिश कर रही है। और अध्यक्ष जी वो लगातार ये भी कह रहे हैं कि जब ये पूरा मामला हो गया था तो रातों रात रेणु बिष्ट की अगुवाई में क्यों वहां पर बुलडोजर चल गया, क्यों आगजनी वहां हो गई, किस तरह से देखें आप?
पहली बात तो मैं इन सब बातों को खंडन करता हूँ। <coughs> कांग्रेस का नैतिक बल है ना, तो रेणु बिष्ट के खिलाफ मुकदमा दर्ज करें ना, प्रूफ के साथ चीजों को आगे लाए।
हम्म।
केवल आरोप लगाना, और मैं तो आज बात को इस रूप में भी कह रहा हूं, अंकिता का हत्याकांड के बाद अगर तत्काल सरकार ने कार्रवाई की है तो अपना पर नजीर है। कांग्रेस के शासनकाल में हत्याएं हो जाती थी, छह छह महीने तक गिरफ्तारी नहीं होती थी। चौबीस घंटे के अंदर अरेस्टिंग हुई है अपराधियों की, अपराधी जेल के सलाखों में, न्यायालय में मामला है। आखिर कांग्रेस के किसने मना किया कि एजेंसी को सबूत न दे? कांग्रेस के तथ्य है तो देना चाहिए। उनके माता पिता की हर प्रकार से सहयोग करने के लिए सरकार कटिबद्ध है।
हम्म।
उन्हें वकील बदलो, वकील बदलेंगे। सीबीआई की बात हुई, सीबीआई के लिए सरकार ने अनुशंसा भेजी, हाई कोर्ट ने ही आदेश किया कि जांच सही चल रही है। आखिर आज क्या कांग्रेस हाई कोर्ट में प्रश्न खड़ा कर रही है? और मुझे दुख इस बात का होता है, वीआईपी वीआईपी वीआईपी, आज उस बेटी को अपमानित कर रही है कांग्रेस। क्या मैसेज देना चाहती है वीआईपी बोल के?
आखिरकार तुम पे कोई नाम दो ना यार। जब कोर्ट में न्यायालय में चीजें होती हैं, उनके परिवार स्वतंत्र विषय रखने के लिए सरकार सरकार तो हर प्रकार की हेल्प कर रही है। और कांग्रेस के नेताओं से मैं कहना चाहता हूं, आप पे कोई क्यों नहीं नाम लेते आप? आप पे तो बताओ आखिरकार एक बार जांच आने दो, रिपोर्ट आने दो, सब विषय का Khulasa होगा।
उनका कहना ये है कि अगर हम बताएंगे तो सरकार क्या करेगी, सरकार ढूंढ के लाए वो वीआईपी कौन थे, तो सिर्फ वीआईपी शब्द आया है उनकी नजर में।
अरे हम तो वीआईपी सब कांग्रेस की नजर में आता, न्यायालय की नजर में तय होगा ना यार।
हम्म।
जो विषय न्यायालय में है, न्यायालय अगर कहेगा कि वीआईपी शब्द क्या है, वीआईपी कमरे का नाम है, वीआईपी कोई व्यक्ति था, लेकिन कांग्रेस अगर इस विषय को चला रही है तो एक समाचार पत्र के आधार पर चला रही है, किसी एक वीडियो क्लिपिंग के आधार पर चला रही है, किसी एक फोन के आधार पर चला रही है, तो उसको उससे पूछना चाहिए जिस व्यक्ति ने इस बात का नाम लिया।
अच्छा।
जो वीआईपी बोल रहा है वो व्यक्ति भी तो है न्यायालय में, उस पर भी तो कार्रवाई हो रही होगी। जिस व्यक्ति से फोन पर बातचीत वो भी तो जेल में है, क्यों नहीं विश्वास करते न्यायालय के अंदर? और तुम पे कोई तथ्य तो बोलो। ये बार बार वीआईपी वीआईपी बोल के कांग्रेस बेटी का अपमान कर रही है, अति हो गई इस बात की। आखिरकार न्यायालय पे अविश्वास की स्थिति में खड़ी कर रहे हैं आप, उस बेटी को अपमानित कर रहे हैं आप आज की तारीख में। इस प्रकार के जो स्थिति उत्पन्न होती है, तो फिर मैं कह रहा हूं मुद्दा विहीन हो जाए। आखिरकार मैं मैं इस बात को विश्वासपूर्वक कह सकता हूं, पुष्कर सिंह धामी जी की सरकार के नेतृत्व में हर बेटी को सम्मान देने का काम होगा।
हम्म।
हमारे उत्तर प्रदेश की सरकार भी यही कर रही है। कल अगर एक बिटिया का मफलर के नीचे गिरा तो अगले तीनों के तीनों पैरों में कुल्हाड़ गोलियां लगी हैं
हम्म।
मुठभेड़ में, और गोलियां लगी मोटरसाइकिल नहीं चला पाएंगे आज के बाद।
हम्म।
यही शक्ति पुष्कर सिंह धामी जी अपनाए हुए। कोई व्यक्ति कहीं पर बहनों के साथ अपमान होगा, आखिर जब धर्मांतरण का विषय क्यों आया? यहाँ की बहनों को बहला फुसला ले जाने का जो चक्र चल रहा था कांग्रेस के लंबे शासनकाल में, उस पर अंकुश लगाने का काम किसने किया? विश्वास रखने की आवश्यकता है। और मैं कांग्रेसी नेताओं से कहूंगा, बहुत हो गया अंकिता को बदनाम करने का षड्यंत्र, बंद करिए। विश्वास रखिए न्यायालय पे, बहुत जल्दी दोषी जेल की कटघरी में होंगे।
अध्यक्ष जी, यूसीसी को लेकर कब जो सरकार है वो स्टैंड ले सकती है, कब तक लागू कर सकती है, कोई आइडिया?
देखिए, समान नागरिक संहिता इस देश की आवश्यकता है। और मैं पुष्कर सिंह धामी जी का आभार व्यक्त करता हूं कि ये विषय आज देश के अंदर चर्चा का विषय बना है। और मुख्यमंत्री स्पष्ट कहा है कि जैसी कमेटी अपनी रिपोर्ट देती है, आखिरकार किसी कानून को बनाने के लिए सबकी सहमति की आवश्यकता होती है। जो कमेटी बनी उस कमेटी ने सब लोगों से बातचीत की, सब राजनीतिक दलों ने चर्चा की है। आज से के बाद कांग्रेस चर्चा में भी नहीं गई,
अच्छा।
कांग्रेस के लोगों को बोला कांग्रेस चर्चा में नहीं गई। आप प्रश्न क्यों खड़े कर रहे हो आप?
अगर कोई आयोग बनता है, कोई कमेटी बनती है, प्रशासनिक आयोग होता है, उसमें काम मना है कांग्रेस के लोग अपना सुझाव नहीं देंगे। लेकिन कांग्रेस ने वहां भी राजनीति की। कांग्रेस देश के अंदर समान नागरिक संहिता के पक्षधर रही नहीं है, लेकिन देवभूमि है।
चलिए ठीक है। अच्छा, एक अंतिम सवाल रहेगा मेरा, आप आपकी नज़र में बेहतर मुख्यमंत्री कौन था, पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत या फिर वर्तमान मुख्यमंत्री धामी जी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में व्यक्ति पूजा नहीं होती है।
हम्म,
हमारे नेतृत्व द्वारा जिसको भी नेता के रूप में भेजा जाता है, हम सब कार्यकर्ताओं का सम्मान करते हैं। और त्रिवेंद्र जी ने में धरातल पर जो काम किए वो सबके सम्मुख है, और पुष्कर धामी जो काम कर रहे हैं वो भी सबके सम्मुख है।
हम्म।
विकास की गति ना त्रिवेंद्र जी के समय रुकी थी, विकास की गति ना पुष्कर सिंह धामी जी के समय रुकेगी। क्यों? क्योंकि नेतृत्व जो है अपने कार्यकर्ता पर पैनी नजर रखता है और वो काम धरातल उतारे जाते हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका अध्यक्ष जी, आपने हर सवाल का जवाब बड़े सरल तरीके से दिया।
बहुत धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ भाजपा उत्तराखंड प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट, जिन्होंने हर सवाल का जवाब बड़ी सरलता से दिया। कैमरा पर्सन आशु के साथ आयुष चौधरी, Devbhoomi Insider.
ही डाउनलोड करें Devbhoomi Insider.